आपके लिए मैं एक वीडियो लेके आया हूँ जिसमें पूजा के इस्तल दिखाए गए हैं ये कोशन आपके मेधावी में पहले आ चुके हो सकता है इस बार भी आपसे पूछा जाए तो बहुत ही अच्छा कोशन है और आपको इसमें पिक्चर के साथ दिया गया होगा या स जिहान से देखना है और याद रखेंगे कि कौन सा धर्म का पूजा इस्तल क्या होता है भाई सबसे पहले कॉमन जो है हमारा बहुत ही हिंदू धर्म की बात करेंगे फिर हम करेंगे मुसलिम धर्म की बात फिर सिक धर्म की फिर इसाई धर्म की ठीक है तो हिंदू धर्म में हम बात करते हैं हमारा जो मंदिर पूजा इस्तल का नाम क्या होता है टेंपल इंगलिस में इसको टेंपल बोलते हैं हिंदी में इसको मंदिर बोलते हैं ठीक है तो हिंदुओं का पवित इस्तल पूजा इस्तल क्या होता है मंदिर मुस्लिम कहां पूजा करने जाते हैं या गुर्द्वारा, यहाँ पे सुन्दर से जो है, अपने स्वन मंदिर की फोटो दीवगई है, जो अम्रिस्सर में है, कहाए? आपसे पूचा जाएं स्वनमंदिर कहा है, खीक है? скоро कहा देंगे किस अम्रिस्सर पंजाब में है ठीक है? चलिए, चर्च चर्च किस इसका वर्षिप का स्थान है इसाई धर्म के लोग जो इसा मसी को मानते हैं उनका पूजा इस्तल क्रिस्चन धर्म को मानते हैं उनका पूजा इस्तल क्या होता है चर्च होता है बहुत ही सिंपल सा कुश्चन है अब आजाते हैं बुद्धर्म के उपर बुद्धर्म हमारे प पूजा की। उसको क्या कहा जाता है। देरसर कहा जाता है। जन्धर में जो पूदा-इस्थल है, जो वर्षिब का ये जो उनका इस्थल है। यहां वह आपको नी पूजा करते हैं। तो हो देरणा सर कहलाता है ठीक है। बहुत अच्छे से मैंने आपको बता दिया है अब ही आगे देखते आगे मैं कुछ question आपकी ले है आ रहा हूं बहुत simple से है आपको यहा एक चार्ट दिखाया गया है यहां पे तो आप इन में से जितने भी photos आपको दिख रहे हैं क्या आप उनके नाम बता सकते हैं, जैसे मैं कहूं, एक नंबर पे आपको नाम पता है, दो नंबर पे नाम पता है, तीन पे पता है, चार पे पता है, पांच पे पता है, क्या छै पे, साथ पे, आट पे, नौ पे, दस पे, ग्यारा पे, क्या इन सब का आपको पता है, इन में से अगर आपको किसी का भी नाम आता है तो आप जल्दी से मुझे कमेंट करके मुझे आंसर जरूर से बताएं और मेधावी के लिए आपका ये बहुत important question था पूजाघरवाला कि भाई कौन सा धर्म कहां पे पूजा करता है तो अब मुझे लगता है आपको ये याद हो गए होंगे अगर आपको question अच्छा लगा हो ये वीडियो अच्छा लगा हो तो मुझे जरूर से जरूर बताएं और message करके भी मतलब कमेंट करके भी आप बता सकते हैं वीडियो अच्छा लगा हो तो like जरूर करें